Hello everyone, welcome to E one study point. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर श्याम शाह मेडिकल कॉलेज रीवा की तरफ से STAFF NURSE की यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने की लास्ट डेट यहाँ पर 21 मई 2021 रखी गई है। तो फ्रेंड्स, पूरी इन्फॉर्मेशन को मैं इस वीडियो में कवर करूँगी। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कार्यालय मुख्य कार्यपालन अधिकारी एवं अधिष्ठाता स्वशासी श्याम शाह चिकित्सा महाविद्यालय रीवा की तरफ से यहाँ पर यह एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट आप लोग देख सकते हैं 5 मई 2021 रखी गई है।
यहाँ पर पाँच
आवेदन करने की लास्ट डेट यहाँ पर 21 मई 2021 रखी गई है। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर बात करेंगे करेक्शन की। तो करेक्शन करने की स्टार्टिंग डेट 6 मई 2021 रखी गई है और यह पर लास्ट डेट 22 मई 2021 है। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर बात करेंगे एडमिट कार्ड। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों के एडमिट कार्ड 2 जून 2021 को जारी कर दिए जाएंगे। 11 जून 2021 शुक्रवार के दिन यहाँ पर आप लोगों की परीक्षा करवाई जाएगी। और फ्रेंड्स, यहाँ पर नीचे की तरफ आप लोग देख सकते हैं 3 जुलाई 2021 को यहाँ पर आप लोगों के परीक्षा परिणाम जारी कर दिए जाएंगे। अब यहाँ पर बात करेंगे सीधी भर्ती के लिए एप्लीकेशन फ़ीस। तो यहाँ पर समस्त अभ्यर्थियों के लिए nine hundred rupees plus GST यहाँ पर परीक्षा शुल्क रखा गया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यहाँ पर करेक्शन करना है तो M.P ऑनलाइन के पोर्टल पर यहाँ पर आप लोगों को फिफ्टी रुपीज़ प्लस जीएसटी देना होगा। और फ्रेंड्स, यहाँ पर परीक्षा के उपरांत अगर आप लोगों को ऑब्जेक्शन करना है तो M.P ऑनलाइन पोर्टल पर आप लोगों को यहाँ पर पचास रुपये प्लस यहाँ पर जीएसटी देना होगा। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर नीचे की तरफ बात करेंगे परीक्षा आयोजन के नियम एवं निर्देश। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं सीधी भर्ती हेतु STAFF NURSE के यहाँ पर टोटल 19 पद निकाले गए हैं। कैटेगरी वाइज इन्हें देखेंगे तो अनारक्षित और ओबीसी के लिए यहाँ पर कोई भी सीट्स नहीं रखी गई हैं, जबकि यहाँ पर एसटी के लिए ओपन में 3 सीट और महिला के लिए यहाँ पर 6 सीट, यानी कुल मिलाकर यहाँ पर 9 सीट रखी गई हैं। अब यहाँ पर बात करेंगे एससी कैंडिडेट्स की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एससी कैंडिडेट्स के लिए भी यहाँ पर कोई भी वैकेंसी नहीं है। ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर ओपन में 7 और महिला के लिए यहाँ पर 2 भूतपूर्व सैनिक के लिए यहाँ पर वन, यानी यहाँ पर टोटल टेन सीट रखी गई हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर टोटल नाइनटीन वैकेंसी निकाली गई हैं। और यहाँ पर साइड में आप देख सकते हैं दिव्यांगजन के लिए यहाँ पर एक वैकेंसी रिजर्व रखी गई है। एजुकेशन की तो STAFF NURSE के लिए यहाँ पर न्यूनतम आयु सीमा 18 वर्ष रखी गई है। जिन कैंडिडेट्स ने यहाँ पर साइंस से इंटर और बीएससी या जीएनएम कर रखा है और उनका एमपी नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन है तो वो कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं परीक्षा केंद्र, परीक्षा केंद्रों का निर्धारण यहाँ पर एमपी ऑनलाइन के माध्यम से किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर नीचे की तरफ नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की तरफ बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सामान्य शर्तों में आप लोग देख सकते हैं आवेदक की आयु एक जनवरी 2021 को 18 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। और फ्रेंड्स, यहाँ पर अनारक्षित के लिए मैक्सिमम एज 40 वर्ष और SC ST candidate, OBC candidates के लिए यहाँ पर मैक्सिमम एज 45 इयर्स रखी गई है। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर बात करेंगे कि आप लोगों को आवेदन कैसे करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को एमपी ऑनलाइन की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। वहाँ पर आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म को ओपन करना है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पर आप लोगों के हाई स्कूल की मार्कशीट, इंटर की मार्कशीट, जिन कैंडिडेट्स ने यहाँ पर बीएससी कर रखा है उन लोगों को यहाँ पर बीएससी और जिन लोगों ने यहाँ पर जीएनएम का डिप्लोमा कर रखा है उन लोगों को यहाँ पर अपनी जीएनएम की मार्कशीट अपलोड करनी है। एमपी का यहाँ पर आप लोगों के पास रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, फ़ोटो पहचान पत्र यहाँ पर आप लोगों का लगेगा। साथ ही साथ फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों की फ़ोटो पहचान पत्र, आप लोगों की लेटेस्ट फ़ोटो और जाति प्रमाण पत्र यहाँ पर आप लोगों को अपलोड करना है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फ़ोटो और सिग्नेचर का यहाँ पर साइज़ 200 के बी से अधिक नहीं होना चाहिए। पर इंफॉर्मेशन को मैंने इस वीडियो में कवर कर लिया है। और यहाँ पर एक बार फिर से मैं आपको बताना चाहूँगी कि अप्लाई करने की लास्ट डेट यहाँ पर 21 मई रखी गई है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर 21 मई तक आप लोगों को आवेदन कर देना है। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लेटेस्ट वीडियो की Notification पाने के लिए पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें।